पूरे मामले पर अब सपा ने जिलादिकारी काराले का घिराव किया और राष्टपती के नाम डियम को ग्यापन सौपा सपा ने मांग की कि आरोपी केंद्री ग्रह राज्यमंत्री के खिलाफ मामला दर्च किया जाए मामले पर सपा नेताओं ने कहा कि जहाँ समविधान के प्रहरी पत्रकार सुरच्छित नहीं है तो आम जन्मानस का क्या हाल होगा उन्होंने कहा कि सरकार को चाहिए कि केंद्री ग्रह राज्यमंत्री जैसे गरिमा माई पद पर बैठे ऐसे दबंग नेता तुरंत उनके पद से हटा दिया जाए इंद्री ग्रह राज्यमंत्री हो इस तरीके से पत्रकारों से वदर्ता करना मारफीट करना ये बहुत दुख़द और निंदनी है जिन पत्रकार सातियों को हम चोथा इस्तंब कहते हैं जो हर वक्त सजग प्रहेरी की तरह 24 गंटे दिन रात चाहे गर्मी हो चाहे बरसात हो चाहे जाड़ा हो समाज की सेवा के लिए जो लोग हमेशा ततपर रहते हैं और एक समाज में एक सच लाते हैं समाज में एक आयना दिखाते हैं सच्चाई को उजागर करते हैं उन्हीं पत्रकार भाईयों की आवाज दवाने क्या काम एक कंदी ग्रह राजमंत्री दौरा जो किया गया है उनके साथ जो अबधरता की गई है दुर्वेवार किया गया है गाली गलोज की गई है समाजवादी पार्टी और धमकी दी गई है समाजवादी पार्टी इसकी घोन निंदा करती है देखे आज हम लोग यहाँ पर ग्यापन देने आये हैं जिलादिकारी मौदे को क्योंकि जो कल घटना हुई है वो बहुत निंदनी है क्योंकि पत्रकार चौथा इस्तंब होता है और पत्रकारों के साथ इस तरीके का दुर्वेवार हुआ है वो वाक़ी बहुत निंदनी है जिस तरीके से उन्होंने ये बात कही थी मंत्री जी ने कि जब अगर उनकी आरोप सिद्ध हो जाते हैं तो मैं स्तीफा दे दूँगा तो उसके बाद अगर कोई पत्रकार उस बारे में बात कर रहे हैं कि धारा जो लगाई गई है उससे हम लोगोंने भी वीडियो देखी ह उन वीडियो में ऐसा कोई भी प्रशन नहीं पूछा गया जिसका जवाब उनको नहीं देना चाहिए था लेकिन जिस तरीके से जो भी हुआ और किसानों के साथ भी उन्होंने पहले जो दुरिभार किया था किसानों को पहले गाड़ियों से रोंदा गया उससे पहले भी उ पहले जाए इसके लिए हम सब साथ में हैं अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो हमें लाइक करें सब्सक्राइब करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और हां बेल आइकॉन दबाना ना भूले ताकि हर ख़बर का अपडेट आप तक पहुंचे तुरंद हमारे आइटी है अट तरेट ज्याएमधी ड्यूस फ्लाश